हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड के सब्जेक्ट मैथमेटिक्स के वीक नंबर 23 की worksheet को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस worksheet का टॉपिक है PLAY WITH PATTERNS। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। कंप्लीट द पैटर्न्स। तो बच्चों यहाँ पर एरो का पैटर्न है। सबसे पहले बच्चे यहाँ देखेंगे ऊपर की तरफ है एरो, फिर डाउन साइड में है, फिर अप साइड में है, फिर से डाउन साइड में है। तो बच्चों नेक्स्ट पैटर्न क्या होगा? सेम यही होगा, इट मीन्स अप साइड में बनाएंगे। नेक्स्ट पैटर्न में बच्चों एरो किधर बनाएंगे? डाउन साइड में। तो बच्चों फिर से यही पैटर्न को आप फॉलो करेंगे। नेक्स्ट है बच्चों यहाँ पर सन जो है अप साइड में है और मून नीचे की साइड में है। तो बच्चों नेक्स्ट में क्या है? मून ऊपर की तरफ है और सन नीचे की तरफ है। फिर बच्चों नेक्स्ट पैटर्न में सन अप साइड में है, मून डाउन साइड में है। अब बच्चों नेक्स्ट में फिर से मून जो है वो ऊपर की तरफ है और जो सन है वो नीचे की तरफ है। तो बच्चों नेक्स्ट पैटर्न जो है वो कैसा बनेगा? तो बच्चों नेक्स्ट पैटर्न में सन ऊपर की तरफ होगा और जो मून है वो नीचे की तरफ होगा। अब बच्चों नेक्स्ट जो पैटर्न होगा वो क्या होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। थर्ड जो पैटर्न है बच्चों सेम है। फिर बच्चों जो फोर्थ है वो सेकंड वाला पैटर्न है। तो बच्चों अब जो नेक्स्ट पैटर्न होगा वो कौन सा होगा? थर्ड पैटर्न होगा, यहाँ पर ड्रॉ करेंगे। और जो बच्चों लास्ट होगा वो कौन सा ड्रॉ करेंगे? फोर्थ पैटर्न। तो बच्चों आप इस तरीके से इस पैटर्न को कंप्लीट करेंगे। अब बच्चों नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर वन स्टार है, सेकंड पैटर्न में दो स्टार हैं। फिर से बच्चों थर्ड जो है सेम है, जो फर्स्ट में है वही थर्ड में है। फिर बच्चों फोर्थ में क्या है, जो सेकंड में है वही फोर्थ में है। तो बच्चों नेक्स्ट पैटर्न में कितने स्टार बनाएंगे? एक बनाएंगे, इट मीन्स वन। तो जो कि थर्ड में है वो आप किस में बनाएंगे? फिफ्थ में। तो बच्चों इस तरीके से आप इसे कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट में बच्चों यहाँ पर हैप्पी फेस है, फिर सैड फेस है, फिर से happy face, it means same pattern है। फिर बच्चों क्या है? सैड फेस है, इट मीन्स सेकंड वाला यहाँ पर है। अब बच्चों नेक्स्ट में क्या आएगा? नेक्स्ट में बच्चों हैप्पी फेस, ये वाला पैटर्न ड्रॉ करेंगे। और बच्चों जो लास्ट है इसमें फिर से हम सैड फेस ड्रॉ करेंगे। तो बच्चों आप इस तरीके से इन पैटर्न्स को कंप्लीट करेंगे। अब है question number two, complete the growing patterns. बच्चों यहाँ पर इन पैटर्न्स को कंप्लीट करना है। तो बच्चों यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले फर्स्ट में जो है बच्चों वन लीफ है, सेकंड में टू लीव्स हैं, थर्ड में कितनी है? थ्री। इट मीन्स हर बार जो है वन प्लस हुई है, एक बड़ी है। तो बच्चों यहाँ पर थ्री हैं तो फोर्थ में कितनी होंगी? फोर। इट मीन्स इसमें एक लीव जो है और बनाएंगे, इट मीन्स फोर लीव्स यहाँ पर ड्रॉ करेंगे। फिर बच्चों नेक्स्ट में कितनी बनाएंगे? फाइव बनाएंगे और उससे नेक्स्ट में बच्चों सिक्स बनाएंगे। अब ऐसे ही बच्चों नेक्स्ट है यहाँ पर वन स्टार है, उसके बाद बच्चों टू हैं, फिर थ्री हैं। तो बच्चों हर बार कितने प्लस हो रहे हैं? वन प्लस हो रहे हैं। तो बच्चों नेक्स्ट पैटर्न में कितने होंगे? फोर स्टार, उससे नेक्स्ट में होंगे फाइव, फिर बच्चों फिर आप बनाएंगे सिक्स स्टार्स। नेक्स्ट है बच्चों यहाँ पर टू राइट मार्क हैं, उसके बाद फोर हैं, फिर बच्चों सिक्स हैं। तो हर बार जो है कितने प्लस हुए हैं? टू प्लस हुए हैं। तो बच्चों सिक्स में टू प्लस करेंगे कितना आएगा? एट। तो यहाँ पर आप जो राइट के मार्क बनाएंगे एट बनाएंगे, फिर बच्चों टेन बनाएंगे और उसके बाद ट्वेल्व बनाएंगे। अब बच्चों यहाँ पर ये बिंदी है वन, उसके बाद थ्री है, फिर फाइव है। तो बच्चों इसमें वन में कितने प्लस हुए? टू। अब बच्चे यहाँ थ्री हो गए, थ्री में कितने प्लस हुए? टू। तो हर बार इसमें टू प्लस हुए हैं। तो बच्चे यहाँ फाइव हैं तो फाइव में हम टू प्लस करेंगे सेवन, तो यहाँ पर सेवन बिंदियाँ बनाएंगे। फिर से बच्चों सेवन में टू प्लस करेंगे, कितने बनाएंगे? नाइन। नाइन में टू प्लस करेंगे तो कितनी बनाएंगे? इलेवन। तो बच्चों इस तरीके से आप इन पैटर्न्स को कंप्लीट करेंगे। अब बच्चों क्वेश्चन है complete the following number patterns. बच्चों यहाँ पर नंबर पैटर्न्स दिए गए हैं, इन्हें आप कंप्लीट करेंगे। थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व। तो बच्चों हर बार इसमें कितने प्लस हुए हैं? थ्री। तो हम ट्वेल्व में थ्री प्लस करेंगे फिफ्टीन, फिफ्टीन में थ्री प्लस करेंगे एटीन, एटीन में थ्री प्लस करेंगे ट्वेंटी वन। नेक्स्ट है बच्चों eleven twenty two thirty three forty four. तो बच्चों हर बार जो है इसमें कितने प्लस हुए हैं? इलेवन प्लस हुए हैं। तो बच्चों फोर्टी फोर में हम इलेवन प्लस करेंगे फिफ्टी फाइव, फिर से बच्चों इलेवन प्लस करेंगे सिक्सटी सिक्स, फिर से हम इलेवन प्लस करेंगे सेवेंटी सेवन। नेक्स्ट है बच्चों टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी। तो बच्चों हर बार कितने प्लस हुए हैं? टेन। तो बच्चों फोर्टी में टेन प्लस करेंगे फिफ्टी, फिफ्टी में टेन प्लस करेंगे कितना आएगा? सिक्सटी, फिर आएगा सेवेंटी। नेक्स्ट है वन थ्री सेवन थर्टीन। तो बच्चों वन में कितने प्लस हुए? टू, तो कितने हो गए? थ्री। अब बच्चों थ्री में हम कितने प्लस करेंगे कि सेवन हुए हैं यहाँ पर, तो बच्चों यहाँ पर फोर प्लस हुए हैं, it means to के दुगने कर दिए। फिर बच्चों यहाँ पर सेवन में कितने प्लस किए हैं कि यहाँ थर्टीन आया है, तो बच्चों यहाँ पर सिक्स, it means four में टू प्लस करे हैं। तो बच्चों अब यहाँ पर कितने हैं? सिक्स। अब बच्चों हम थर्टीन में कितने प्लस करेंगे? एट। थर्टीन में एट प्लस करेंगे तो कितना आएगा? ट्वेंटी वन। ट्वेंटी वन में टेन प्लस करेंगे थर्टी वन, थर्टी वन में ट्वेल्व प्लस करेंगे फोर्टी थ्री। तो बच्चों आप इस तरीके से इस पैटर्न को कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट है फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी। तो हर बार कितने प्लस हुए हैं? फाइव। तो बच्चों ट्वेंटी में फाइव प्लस करेंगे कितना आएगा? ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव में फिर से फाइव प्लस करेंगे थर्टी, थर्टी में फिर से फाइव प्लस करेंगे थर्टी फाइव। नेक्स्ट है twenty one forty one sixty one eighty one. तो बच्चों हर बार कितने प्लस हुए हैं? ट्वेंटी। एटी वन में ट्वेंटी प्लस करेंगे one hundred one, one hundred one में फिर से ट्वेंटी प्लस करेंगे वन हंड्रेड ट्वेंटी, फिर से बच्चों ट्वेंटी प्लस करेंगे वन हंड्रेड फोर्टी वन। अब है question number four, draw your own patterns. बच्चों यहाँ पर आप अपने आप से यानी कि खुद से कोई भी पैटर्न बनाएंगे। तो बच्चों जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर दिए गए हैं, आप इन्हें भी बना सकते हैं या अपने अन्य पैटर्न्स भी बना सकते हैं। तो बच्चों जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट फेस है हैप्पी फेस, सेकंड भी हैप्पी फेस है, फिर से क्या है बच्चों, फिर जो अगला पैटर्न है वो है सैड फेस का। अब बच्चों नेक्स्ट पैटर्न जो है वो किसका है? हैप्पी फेस का। It means यही पैटर्न फिर से फॉलो किया गया है, दो फेस यहाँ पर कैसे है? हैप्पी फेस, फिर से बच्चों सैड फेस। तो आप इस तरीके से एक पैटर्न बना सकते हैं। नेक्स्ट बच्चों यहाँ पर राइट साइड में है एरो, फिर बच्चों डाउन साइड में है, फिर से लेफ्ट साइड में है, फिर अप साइड में। तो बच्चों यहाँ पर ये एरो का पैटर्न है। तो बच्चों नेक्स्ट पैटर्न में क्या आएगा? सेम फर्स्ट वाला पैटर्न फिर से रिपीट हुआ है। फिर से बच्चों सेकंड पैटर्न यहाँ पर रिपीट किया गया है। तो आप इस तरीके से एरो का पैटर्न बना सकते हैं। नेक्स्ट बच्चों यहाँ पर रेड कलर का एक सर्कल है, तो यहाँ पर वन है, सेकंड में कितने हैं टू, थर्ड में बच्चों वन है, इट मीन्स फर्स्ट वाला पैटर्न फिर से थर्ड में यूज़ किया है। अब बच्चों फोर्थ में कितनी है टू, इट मीन्स सेकंड वाला पैटर्न फोर्थ नंबर पर, फिर से बच्चों फिफ्थ नंबर पर जो फर्स्ट और थर्ड में है थर्ड वाला पैटर्न यूज़ किया गया है। अब बच्चों लास्ट में कितने सर्कल बनाएंगे टू, इट मीन्स जो फोर्थ पैटर्न है फिर से हमने इसे यूज़ किया। तो आप इस तरीके से इस पैटर्न को बना सकते हैं। अब बच्चों नेक्स्ट है एरो पैटर्न। यहाँ पर बच्चों फर्स्ट में डाउन साइड है, फिर से अप साइड, फिर डाउन साइड, फिर अप साइड, फिर से डाउन साइड, फिर से up side. It means first pattern को थर्ड में, सेकंड को फोर्थ में, थर्ड को बच्चों फिफ्थ में और जो बच्चों फोर्थ है उसे सिक्स में। इस तरीके से आप यूज़ करके इसे बना सकते हैं। Life skill planning for a picnic. Picnic makes fantastic lunch on days out. Picnic पर बाहर जाकर खाना खाना पिकनिक को शानदार बना सकता है। Whether you are in the garden, चाहे आप बागीचे में हो, एट द पार्क, पार्क में हो, और इन योर लोकेलिटी, या फिर अपनी लोकेलिटी मोहल्ले में हो। You can easily plan a great picnic with delicious food and fun activities. आप एक्टिविटीज़, गतिविधियों के साथ और डिलीशियस फूड के साथ अच्छे पिकनिक के बारे में आसानी से प्लान कर सकते हैं, योजना बना सकते हैं। You are planning a picnic with your four other friends. आप अपने अन्य चार दोस्तों के साथ पिकनिक की योजना बना रहे हैं। You have divided all the eatables. आपने जो भी आपका खाने खाने की चीज़ें हैं, खाना है, उसे बांट लिया है। That you will need among yourself, अपनी ज़रूरत के हिसाब से आपस में। Look at the table below. अब बच्चों आप नीचे दी गई टेबल को देखें and answer the question that follow, और क्वेश्चंस के आंसर दें। यहाँ पर बच्चों लिखेंगे आप डेट ऑफ पिकनिक, पिकनिक की क्या डेट है जब आप जाएंगे, टाइम ऑफ पिकनिक। अब बच्चों यहाँ पर नेम ऑफ आइटम है, फ्रूट चाट है थर्टी रुपीज़ की प्राइस है, सैंडविच है ट्वेंटी रुपीज़ का, चॉकलेट है टेन रुपीज़ की, ब्रेड जैम है फिफ्टीन रुपीज़ का, फ्राइड राइस है ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के। Rahul will bring four sandwich. Rahul जो है चार सैंडविच लेकर आएगा, तो एक सैंडविच कितने का है ट्वेंटी रुपीज़ का, four into twenty equal eighty rupees, it means eighty rupees के सैंडविच लेकर आएगा। Manish will bring four pieces of bread jam. इस ब्रेड जैम के चार पीस लेकर आएगा, तो बच्चों ब्रेड जैम के एक पीस की कॉस्ट कितनी है फिफ्टीन रुपीज़, तो बच्चों four into fifteen equal sixty rupees. तो बच्चों वह कितने का सामान लाएगा सिक्सटी रुपीज़ का। Ravi will bring four chocolates. Ravi जो है चार चॉकलेट लेकर आएगा, एक चॉकलेट की कीमत है टेन रुपीज़, तो four into ten equal forty. Mohan will bring four plate fruit chaat. Mohan चार प्लेट फ्रूट चाट लेकर आएगा, वन प्लेट फ्रूट चाट की वैल्यू है thirty rupees, four into thirty equal one hundred twenty. Sohail will bring four plates of fried rice. Sohail लेकर आएगा four plate fried rice. One plate fried rice की वैल्यू है twenty five rupees, four into twenty five equal one hundred. It means वो जो फ्राइड राइस लेकर आएगा कितने के वन हंड्रेड रुपीज़ के। अब बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन है, What is the total budget of the picnic? Picnic का जो टोटल बजट है वो कितना है? तो बच्चों आप यहाँ देख सकते हैं 80, 60, 40, 120, 100। तो यहाँ पर लिख लेंगे टोटल वैल्यू कितनी हो गई 400। It means total budget of the picnic is 400 rupees. Who spend the most? किसने सबसे ज़्यादा खर्च किए? तो बच्चे यहाँ पर देख लेंगे सबसे ज़्यादा किसने खर्च किए हैं, Mohan spend the most 120 rupees, Mohan ने सबसे ज़्यादा खर्च किए। Who spends the least? अब सबसे कम किसने खर्च किए? Ravi spend the least. It means Ravi ने सबसे कम खर्च किए, only 40 rupees. Now question is what is the difference in the cost of sandwich and chocolate? Chocolate और सैंडविच की कॉस्ट में कितना अंतर है? तो बच्चों sandwich is 20 rupees and the value of chocolate is 10 rupees. तो बच्चों 20 से हम 10 माइनस कर देंगे, कितने बचे? 10। It means the difference in the cost of sandwich and chocolate is 10 rupees, 10 रुपये का अंतर है। संस्कार शाला, the key to success is to focus on goals not on obstacles. सफलता की कुंजी अपने लक्ष्य पर फोकस करना है, ना कि बाधाओं पर। नेक्स्ट है फूड एंड ड्रिंक। तो बच्चों आज आप फूड और ड्रिंक में क्या लेंगे? Have sprout salad with your family. बच्चों आप अपने परिवार के साथ अंकुरित सलाद खाएंगे। एक्टिविटी में prepare a sprouts sandwich for your mother. बच्चों आप अपनी माँ के लिए अंकुरित सैंडविच बनाएंगे। तो बच्चों यहाँ पर अंकुरित चीज़ों का सैंडविच आपको कैसे बनाना है? तो बच्चों जैसे कि चना, राजमा, जिन्हें आप अंकुरित कर सकते हैं, उनके द्वारा आप सैंडविच तैयार करेंगे। गेम है बच्चों आंख मिचोली। Daily routine, include the following habits in your daily routine. दी गई हैबिट्स को आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे। Begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day. दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। Drink plenty of water and eat a balance diet. पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और अपने हाथों को बार बार धोएं। Complete your homework on time, अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.